क्या बोल रही हो?
बुलाए हैं क्या?
उनको तो कभी बुला ही नहीं, बुला ही नहीं सकता। कोई मुसीबत को बुलाता है कभी?
तो दोस्तों मुझे इसका कोई अंदाजा नहीं था कि बीवी को ऐसा जवाब देके मैंने अपने सर पे मुसीबत बुला ही ली थी। सही बोल रहे तुम, भाभी जी तुम्हारे सर के पीछे से जा भी रही। तो इस घटना के घटने के पहले सुबह उठते ही मैंने बटन चालू करके बल्ब को उठाया, फिर बगल में देखा तो मेरी बीवी और मेरा बेटा यानी कि माँ बेटा दोनों एक ही स्टाइल में सो रहे थे। मैंने देखा तो मुझे लगा कि नेहा अगर कुंगफू है तो छोटा भीम पांडा, और दोनों को मिला दो तो हो गए कुंगफू पांडा।
अरे कुंग फू पांडा को मत देख, अपने बालों को देख जो झंडा बन गए हैं।
नहीं, वो क्या है कि रात को सोते ही मेरे सर के बाल का हाल यही हो जाता है। वैसे सर के ऊपर चलते पंखे को बंद करते ही नेहा सोकर उठ गई। मम्मी तो सोकर उठ ही गई थी और पूजा के फूल तोड़कर पूजा करने की तैयारी कर रही थी, और नेहा मम्मी से पूछ रही थी कि मम्मी आज सब्जी कौन सी बनाए, और मैं खुद से पूछ रहा था कि आज मैं दाढ़ी बनाऊं कि नहीं बनाऊं। साथ ही मैं ये सोच रहा था कि एक दो दिन के अंदर कहीं मुझे घूमने जाना है।
अरे बुड़बक, अभी तो नानी के गांव से घूम के आया है, क्या घूमता ही रहेगा? वैसे बता कहाँ घूमने जाना है?
तो एक दो दिन के अंदर अंदर मैं इंदौर जाने की सोच रहा हूँ।
जी तो मैं इंदौर जाने की सोच रहा था और मनी मन में प्लान बना रहा था, लेकिन इधर मेरी नेहा कुकर ही कुकर में दाल बनाने की तरफ जा रही थी। सबसे पहले उसने कुकर में दाल डाली, पानी डाला और उसको धोने लगी। तभी मैंने सोचा क्यों ना नेहा के साथ थोड़ा सा केबीसी खेल लें और उससे पूछे, हाँ देवी जी ये बताइए कि ये दाल कौन सी है?
ये कौन सी दाल है?
अरहर की।
तो मैंने तो सोचा था कि नेहा दाल का नाम गलत बताएगी, लेकिन उसने सही बताया। पर अगर वो गलत भी बताती तो मैं कैसे जान पाता कि उसने गलत बताया है, क्योंकि मुझे खुद नहीं पता था कि वो अरहर की दाल है कि अरहर की दाल है। अब दीवार में ये जो घड़ी टंगी है पिछले कई दिनों से मेंटल हो गई है, मतलब कि कभी भी अपना समय आगे कर लेती है, कभी भी अपना समय पीछे कर लेती है। तो बिस्तर में बैठे मैंने दोनों मेहमान रूपी बच्चों से कहा कि लो इसका टाइम सही मिलाओ, नहीं तो हम दोनों को मिला के देंगे। तो ये दोनों घड़ी का टाइम मिलाने लगे। तभी मेरी पत्नी नेहा आई थी और मुझसे बोली थी,
बुलाए हैं क्या?
उनको तो कभी बुला ही नहीं, बुला ही नहीं सकता। कोई मुसीबत को बुलाता है कभी? क्या मस्त डायलॉग मारा रे, मैंने इसका जोक बनाऊंगा मैं। भगवान ने मेरे को कितना दिमाग दिया ना, टाइम पे एकदम पंच मारता हूँ मैं।
मैंने इतना कहा ही था कि तभी नेहा वहां से कुछ बोलते हुए निकली।
दिमाग भी घुटनों तक आ गया।
हाँ, यह बता कि आज छोटा भीम सोकर उठेगा ही नहीं क्या? नहीं, सोकर उठ गया था, लेकिन फिर अपने मामा के पास आकर फिर से सो गया। मैंने कोशिश की उसको डिस्टर्ब करने की, लेकिन वो माई का लाल है, उसको उसकी माई के अलावा कोई डिस्टर्ब कर ही नहीं सकता।
अरे तो उनकी माई कहाँ है? उनको बोलो कि इसको उठाएं, क्योंकि इतनी देर तक नहीं सोते हैं।
जी छोटे भीम की माई छोटे से दूध की बोतल की धुलाई कर रही थी, क्योंकि तभी तो इसमें दूध भरा जाएगा और फिर छोटे भीम को उठा के कहा जाएगा कि बेटा किनारे चलो रास्ते में और देरी मत करो नाश्ते में।
हम्म, हाँ।
ये कौन सा सुर है? सारे का मैं पाता सुना है, लेकिन हूँ हाँ क्या होता है? हाँ भैया जी, ये मेरा पर्सनल संगीत है और ये मेरी मम्मी की पर्सनल हवन कुंडी, जिसमें वो हवन कर चुकी हैं और अब बाकी की पूजा कर रही हैं। तो पूरे घर में हवन का धुआं ही धुआं फैला था। कुकर के ऊपर भी आपको धुआं जैसा लग रहा होगा, लेकिन वो भाप है। अब नेहा ने मोबाइल की लाइट इसलिए चालू की है क्योंकि दिन दहाड़े बिजली नहीं थी। ये तेरी बीबी दाल को इतने ध्यान से क्यों देख रही है? वो क्या है कि कुकर के अंदर जो दाल है ये मैं बाज़ार से लेके आया था। तो घर के लोग बोल रहे थे कि इस दाल का स्वाद गाँव की दाल जैसा नहीं है। तो मैंने बोला हो भी कैसे सकता है, बाज़ार की दाल बाज़ार की है और घर के खेत की दाल घर के खेत की है, इन दोनों दालों की कुंडली मिल ही नहीं सकती।
अरे तू ये बता कि तू सुबह सुबह नाश्ता नहीं करता क्या?
भैया करता हूँ, लेकिन मुझे आज समझ में नहीं आ रहा था कि क्या खाऊं। तो नेहा मुझसे यही पूछने आई थी कि बताओ तो खाना क्या है।
क्या खाना बताओ?
क्या सुबह सुबह भूख लग रही है लेकिन समझ में नहीं आ रहा नाश्ता क्या बनाए। कल पोहा खाया था, आज भी पोहा का मेनू है घर में, लेकिन पोहा की जगह कुछ और पोहने को मिलता तो मज़ा आता।
आइयो, इसीलिए मैंने अपने माता से पूछा, आयो माता तुम बताना जी कि मैं क्या खाना जी। लेकिन मेरी माता ने अपने पुत्र को कोई उत्तर नहीं दिया। इस बात से दुखी होकर मैंने कहा ठीक है आज का नाश्ता कैंसिल। इधर मेरी नेहा लगातार मोबाइल की रोशनी में खाना बनाए जा रही थी। इसके बाद जब मैं बाहर गया अपनी बीवी के तीसरे हाथ के पास, यानी कि वॉशिंग मशीन जिसमें कपड़े धुले जा रहे थे, तो धुले हुए कपड़ों के पानी का रंग देखकर आप लोग समझ सकते हैं कि ये मेरे कपड़े। <laughs>
ये बाबा देखा मैंने कुछ कपड़े धुल रहे हैं और कुछ कपड़े धुलने के लिए नीचे रखे हैं।
ओए पीछे देखो, पीछे देखो।
देखा आप लोगों ने कि छोटा भीम सोकर उठ चुका है, बस अपनी आँखों को और उठाने की कोशिश कर रहा है। तो मैं छोटे भीम को खिला ही रहा था कि तभी मेरी मम्मी ने मुझसे बोला कि
मेरे प्यारे बेटे, ये जो नीचे सटक पड़ी है ना, इसको यहाँ से उठा के थोड़ा सा और आगे रख दो, वहाँ के पेड़ों की भी सिंचाई हो जाएगी।
तो मम्मी का एक काम करने के बाद मम्मी ने फटाफट मुझे एक और काम दिया और बोला कि इस बाल्टी के पानी को यहाँ से उठा के थोड़ा धूप में रख दो, क्योंकि फिर इसमें नहाएगा छोटा भीम। तो मैंने बाल्टी के पानी को रखा ही था कि तभी दिखाई दे कि वहां पर कुछ और रखा है, यानी कि रुई, ये हमारे घर में ही होती है। मम्मी के दो आदेशों को पालन करने के बाद मम्मी ने मुझे फिर एक तीसरा आदेश दिया और बोला कि छोटे भीम की उस छोटी सी गाड़ी को लाया जाए, क्योंकि आज हम उसको उसमें घुमाएंगे।
अरे बड़ी मुश्किल से छोटा भीम गाड़ी में बैठा, लेकिन जैसे ही बैठा उसने ऐसे पकड़ा गाड़ी को जैसे मोटरसाइकिल का हैंडल है।
हाँ, क्योंकि वो जानता था कि अपनी सुरक्षा अपने हाथ, इन लोगों का कोई भरोसा नहीं, क्योंकि इन लोगों को तो हमारे साथ खेलने में मजा आता है। अब हम तो बता नहीं सकते कि हमको मजा आ रहा है कि नहीं, क्योंकि अभी तो हमारी जुबान ही नहीं चलती।
अरे पिताजी, आप हमको बचा नहीं सकते क्या? प्लीज बचा लो, ये लोग हमको कैसा कैसा घुमा रहे हैं, कभी आगे कभी पीछे कभी दाएं।
देखिए मैंने कुछ नहीं किया, क्योंकि मैं जानता था कि पांच मिनट के अंदर अंदर सबको थक जाना है, और वही हुआ। मम्मी ने छोटे भीम को गाड़ी से बाहर निकाला और जब मैं काम वाले कमरे में काम करने गया तो नेहा मुझे बुलाने आई, और वो इसलिए बुलाने आई थी कि छोटा भीम दोपहर में जब फिर से सो गया और फिर से सो के उठा तो चुपचाप कमरे को देख रहा था।
आ, सो के उठाऊं तो शांति से लग रही है, कहाँ कहीं ऐसा तो नहीं कि ये लोग घर वर खाली करके चले गए हैं। हाँ?
तो जिसको मैंने सोचा था कि सो के आराम से उठ के आराम से देख रहा है, वो क्या है कि रिलैक्स ज़्यादा इसलिए था क्योंकि कर दिया था उसने। इतना रिलैक्स तभी मिलता हल्का होने के बाद।
फालतू की बातें नहीं करना पिताजी, धुलवाइए जल्दी।
तो छोटे भीम को धुलवाने के बाद मेरी मम्मी के फोन में मेरी बहन का वीडियो कॉल आया। उसने मम्मी से बोला कि छोटे भीम को मेरी शक्ल दिखाइए। उसके बाद क्या हुआ आप देखिए।
उसको उसको मेरा शकल दिखाओ।
अरे हटाओ जल्दी, हटाओ हटाओ। अरे बुआ से बोलो कि मेकअप करके वीडियो कॉल किया करें।
दोस्तों, मुझसे छोटे भीम की ये तकलीफ़ देखी नहीं गई, इसलिए मैं वहाँ से उठ के दूसरी तकलीफ़ के पास आ गया, यानी कि अपनी बीवी के पास। तो वो रोटी बना रही थी, आटा वाटा सब लगा हुआ था, तो मैंने उसका ठीक है जल्दी रोटी वोटी बनाओ, मैं जाके जल्दी नहाता हूँ फिर खाना खाता हूँ।
आता हूँ, अभी तो खाना खाने की बात चल रही थी, लेकिन बीवी के हाथ से पैसे कैसे मिल रहे हैं तेरे को?
नहीं, वो क्या है कि मेरे पास खुले पैसे नहीं थे और पिताजी की स्प्लेंडर में पेट्रोल डलवाना था, तो मैंने पत्नी से प्यार से बोला और पैसे मिल भी गए। इसके बाद मैंने नहाया, लेकिन लगता अच्छे से नहीं नहाया क्योंकि पता नहीं दोपहर में अचानक से बारिश होने लगी।
ये बाबा, लगता है भगवान को भी तेरे ऊपर दया आ गई, क्योंकि ना तो तू साबुन लगाता है ना शैम्पू।
हाँ, क्योंकि मैं सादगी से रहता हूँ।
ये हलकाट, इसको सादगी नहीं गंदगी बोलते हैं।
भैया तो बारिश तेज होती जा रही थी, तभी मैं अंदर आया तो मैंने देखा कि छोटा भी मम्मी की गोदी में सो रहा है, वो भी ऐसे। यही ज़िंदगी है, कैसे भी कहीं भी सो जाओ। फिर मैंने सोचा कि मम्मी से पूछूँ कि महीने का जो किराने का सामान लाना है, इतना ही मैंने सोचा ही था और पूछा ही था कि मुझे रुकना पड़ा।
हुआ क्या था कि छोटा भीम सोकर उठ गया था, और अगर वो सोकर उठ जाते हैं
तो फिर कोई नहीं सो पाता। इसलिए मम्मी ने मुझसे बोला कि किराने का सामान बाद में लिख लेंगे, पहले तुम यहाँ से किनारे निकलो।
इससे इसकी यह बेइज्जती बर्दाश्त नहीं हुई और ये घर से निकल के वहां पहुंचा जहां पर अजय देवगन भी थे।
वैसे भी स्वीट कॉर्न देख के आप लोगों ने अंदाजा लगा लिया होगा, और अगर नहीं लगाया हो तो मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं अजय देवगन साहब की भोला देखने के लिए मां से गुस्सा होकर सिनेमा आ गया था।
आओ नीचे जो चश्मा रखा हुआ ना, वो थ्री चश्मा जिसका बीस रुपया एक्स्ट्रा लगता है।
तो पिक्चर देखने के बाद मैं गाड़ी के सर्विसिंग सेंटर में गया, क्योंकि बहुत दिनों से मेरी गाड़ी की चैन बेचैन हो रही थी, गड़गड़ कर रही थी, तो मैंने सोचा सुधरवा लेते हैं। इसके बाद जब मैं शाम को घर लौटा तो नेहा ने आलू उबाल के रखे थे। इसका मतलब एक ही था कि आज आलू दे पराठे बढ़ सकते हैं, पर कंफर्म करना जरूरी था। तो नीचे आटा भी लगा हुआ रखा था, तो उबली हुई आलू और लगा हुआ आटा देख के मेरे मुंह में पानी उसी तरह आ जाता है जैसे बीवी के महीने का खर्चा देख के मेरी आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो दोस्तों, छोटे भीम की इस हंसी के साथ करते हैं आज के इस व्लॉग का अंत, और अगला व्लॉग होगा उस शहर से जो है क्लीनेस्ट सिटी ऑफ इंडिया, यानी कि इंदौर।